नमस्कार, bihar ki awaz में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। प्रकृति के साथ किए जा रहे छेड़छाड़ का परिणाम एक बार फिर जिला वासियों को भुगतना पड़ा। नौ अप्रैल 2019 मंगलवार को दोपहर 12 बजे तेज हवा के साथ ओलावृष्टि भी हुई। विगत माह हुई ओलावृष्टि से लोग उबर भी नहीं पाए थे कि आज की इस ओलावृष्टि ने किसानों का कमर तोड़ दिया। जिला के विभिन्न प्रखंडों से प्राप्त खबरों के अनुसार मंगलवार को हुई इस ओलावृष्टि में खेतों में काम कर रहे दर्जनों किसान एवं मजदूर घायल हो गए हैं। जिला में हजारों एकड़ में लगी गेहूं, आम, लीची, मक्का की फसल बर्बाद हो गई है। आज की इस ओलावृष्टि की चपेट में आने से पशु पक्षियों की भी मौत हो गई है। उजियारपुर प्रखंड के लखनीपुर महेशपट्टी पंचायत के किसान मोहम्मद परवेज आलम ने बताया कि उनकी दो एकड़ में लगी गेहूं की फसल तथा आम और लीची की फसल इस ओलावृष्टि के कारण पूरी तरह नष्ट हो गई। वहीं उजियारपुर प्रखंड के गावपुर पंचायत निवासी मोहम्मद मुस्लिम नदाफ की बेगम कुलसुम खातून उम्र सत्तर वर्ष की मृत्यु ओलावृष्टि के चपेट में आने से हो गई। मृतका के घर वालों ने बताया कि कुलसुम खातून एक पैर से विकलांग हैं। वह बाहर दरवाजे पर बैठी थी कि वे अचानक से हुए इस ओलावृष्टि की चपेट में आ गईं। पैर से विकलांग रहने के कारण वे जिस स्थान पर बैठी थीं, वहां से वे उठ भी नहीं पाईं और अत्यधिक हुई इस ओलावृष्टि के कारण उसकी मौत घटनास्थल पर ही हो गई। इस बाबत पूछे जाने पर अंचलाधिकारी उजियारपुर श्री संजय कुमार महतो ने कहा कि मृतका की मौत ओलावृष्टि से हुई है या किसी और वजह से, इसकी सच्चाई तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चलेगा। उसके बाद ही किसी तरह की सरकारी अनुदान का लाभ पीड़ित परिवार को मिल पाएगा। वहीं इस ओलावृष्टि से होने वाले भयंकर परिणाम से जान बचे इस ओले के साथ मस्ती करते भी देखे गए। अभी तक के लिए बस इतना ही। ज्यादा जानकारी के लिए आप हमें YouTube channel, Facebook, Twitter, Instagram तथा हमारी वेबसाइट W W W dot bihar ki Awaaz online dot WordPress dot com पर भी सर्च कर सकते हैं। तब तक बने रहिए bihar ki awaz के साथ। नमस्कार।